असलाम अलेकुम, वेलकम टो सुफीज मॉम्स किचन, तो आज बनाते हैं चिकन पुलाओ, बहुत टेस्टी, बहुत इजी और सिम्पल रेसिपी है, पसंद आए तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं, मैं पस दही और नमक के साथ हमें चिकन को मैरनेट करके रखना है, दही और नमक लगा के रखने से चिकन हमारा जो है, वो बिल्कुल सॉफ्ट और जूसी रहेगा, पुलाओ में, जितना भी दही मैंने यूस करना था पुलाओ में, वो सारा दही मैंने यहीं चिकन में डाल लिय है इसे कवर करके हम आदे गंटे के लिए रख देंगे जब तक हम अपने दुसरी तयारी कर लेते हैं जिस वेसल में पुलाव बनाना है उसी में ओईल लेट कर लेंगे हम तो यहां मैंने देड़ का पॉईल करम कर लिया है और इसमें आलू एड़ कर लेंगे तो मैंने वन बा ओईल से बाहर और फिर सेम ओईल में कुछ खड़े गरा मसाले एड़ कर लेंगे तो दो स्टार अनाई से एक चम्मच सीरा है और 10-12 काली मिर्चे हैं दो बड़ी इलाई ची और 2 दालचीनी के तुकड़े सारे मसाले ओईल में एड़ कर लेंगे इसी के साथ 2 तेस पत्ते भ लेंगे तीन प्याज मैंने इस तरह से लंबा कट कर लिया था प्याज को फ्राय कर लेंगे तो यहां देखिए प्याज हमारा फ्राय हो चुका है अब एड़ कर लेंगे तीन चमच जिंजर गारलिका पेस्ट और देड़ चमच हरी मिर्चो का पेस्ट मिर्ची आप अपने पसंद के हिसाब से ले लेजिए इससे चार-पांच मिनिट के लिए भून लेंगे तो यहां अच्छी तरह से भून चुका है हमारा अद्रक लशन का पेस्ट अब इसमें एड़ कर लेंगे मैनेट किया हुआ चिकन और इसी के साथ पाउडर मसाले एड़ करेंगे तो दो च अचि तरह से मिक्स करने के बाद देखिए ये कुछ इसस तरह से हो गया है अब इससे डहकन डहक करके हम पका लेंगे लो to medium फ्लैंपड तो बारगर से पंदरा मिनिट मैंने लो फ्लैंपर पकाया था चिकन को बीच में मैं इससी चलाया भी था और चिकन में मैंने एक्स्ट और डेली यूज़ करने वाला ही राइस यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पर, आप चाहे तो बास्मती राइस का यूज़ कर लीजिए, तो चावलों को दालने के बाद इससे बस हलके हाथों से एक बार इस तरह से मिक्स कर लेना है हमें, अब फ्राय करके जो आलू रखेते ह आलू भी आट कर देंगे इसी में, और फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे हलके हाथ से, फिर पानी आट कर लेंगे, तो यहाँ मैंने चार कप चावल के लिए 6 कप पानी का यूज़ किया है, पानी थोड़ा गरम करके ही दालना चाहिए, पुलाओं में इस तरह से जब भी दा है, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है पुलाओं में, फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे, और निम्बू का रस एट करेंगे, एक निम्बू मैंने इस तरह से देखी, स्क्वीज कर लिया था, निम्बू का रस एट करने से पुलाओं के जो चावल है, वह बहुत ही खिल लोफ लेंपर दम पर पकाईए से, 12-15 मिनिट के बाद हमारा पुलाओं रेड़ी है सर्फ करने के लिए, रसीपी पसंद आईए तो प्लीज लाइक और शेर कीजिए अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ, चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, फिर मिलते हैं इंशाल लाइक नही रसीपी के साथ, टेक कैर, अलाह हफीज, थैंक्स फर वाचिंग